नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष कुमार सिन्हा आप सबका स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Stock Learning. दोस्तों, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं एक इन्फो इंफॉर्मेटिव सीरीज स्टार्ट करने जा रहा हूं, जिसमें हम Share Market के बारे में या उसके अंदर जो एक्टिविटी होता है, कैसे हम जो इसके अंदर आईपीओ की लिस्टिंग होती है, इसके अंदर प्राइमरी मार्केट में हम क्या करते हैं, सेकेंडरी मार्केट में क्या करते हैं, से लेकर के बल्क डील क्या होता है, ब्लॉक डील क्या होता है, ये सारी चीज़ों के ऊपर हम धीरे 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 डिस्कस करेंगे। तो इस क्रम में मेरा ये पहला वीडियो है और मैं इसको बहुत ही बिगनर लेवल से जो है स्टार्ट कर रहा हूँ, बहुत ही एलिमेंट्री लेवल से स्टार्ट कर रहा हूँ। और इसमें हो सकता है कि जो मैं जानकारी शेयर कर रहा हूँ ये सब आप लोगों को पता होगा, मगर जो लोग अभी नए नए Share Market में आए हैं, वो अभी जिस इसमें एंट्री ले रहे हैं, तो उनको इस वीडियो से काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, वो इसको समझ सकते हैं। तो ये वीडियो मैंने मेनली उन लोगों को टारगेट किया है और बाकी वैसे मेरे मित्र, मेरे दोस्त, मेरे फ्रेंड्स जो ऑलरेडी मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हैं, उनको इस वीडियो में कोई शायद नई चीज़ सीखने को ना मिले, मगर जो नए लोग हैं उनको इसमें बहुत कुछ नया मिल सकता है और बहुत सारी बेसिक चीज़ें वो जान सकते हैं, समझ सकते हैं। तो अभी मैंने एलिमेंट्री से स्टार्ट किया है, धीरे-धीरे इसको हम और एडवांस बनाते चले जाएंगे। और मेरी कोशिश ये है कि मैं आपको पूरा पूरा इन्फॉर्मेशन जो है वो दूं और आप मार्केट को और मार्केट के अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं इनको अच्छी तरह से समझ सकें। तो आइए हम आगे बढ़ते हैं। और तो आज मैंने स्टार्ट किया है कि what is stock and share market. Generally हम लोग जब Share Market बोलते हैं या Stock Market बोलते हैं तो हमें लगता है कि हम एक ही एंटिटी के बारे में बात कर रहे हैं। तो एक्चुअल में होता तो वही है कि हम एक ही चीज़ को रेफर करते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली अगर आप इसके ज़्यादा इनर डेप्थ में जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि थोड़ा सा Stock Market में और Share Market में डिफरेंस है, इसीलिए इसका टर्मिनोलॉजी जो है वो अलग-अलग दिया गया है। तो आइए इसके बारे में बात करते हैं कि दोनों अलग जो है वो कैसे है। तो सबसे पहले आज हम लोग जो बात करेंगे वो बात करेंगे Stock Market होता क्या है। दूसरा हम बात करेंगे कि अगर Share Market Stock Market से अलग है तो भाई Share Market में क्या होता है और Stock Market में ऐसा क्या होता है कि दोनों को हम अलग-अलग मानकर चल रहे हैं। तीसरी बात हम बात करेंगे कि स्टॉक एक्सचेंज क्या होता है, स्टॉक एक्सचेंज का क्या काम है। उसके बाद हम बात करेंगे कि SEBI जो है वो क्या है, SEBI को किस पर्पज से बनाया गया है। फिर हम बात करेंगे कि Share Market कितने टाइप्स के होते हैं, ये बहुत लोगों को पता होगा, बहुत लोगों को नहीं पता होगा।
कि Share Market कितने टाइप के होते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे कि अगर हम Share Market में ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो हमें किन-किन चीज़ों की ज़रूरत हो सकती है, हम इसके बारे में भी बात करेंगे। ये बहुत ही छोटा वीडियो है, लंबा वीडियो नहीं है, और मैं कोशिश ये करूंगा कि मैं छोटा-छोटा वीडियो ही लाता रहूं इस सीरीज में, ताकि आप लोगों का टाइम भी थोड़ा कम लगे, मगर आप लोग को जानकारी पूरी और धीरे-धीरे मिलता रहे। और अगर आप लोगों को छोटा-छोटा पीस ऑफ इंफॉर्मेशन मिलता रहेगा तो आप लोगों को भी वो जानकारी इकट्ठा करने में आसानी होगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Stock Market के बारे में। तो मेनली चार तरह की चीज़ें जो है Stock Market में हम लोग करते हैं। Mainly four financial instruments are traded in Stock Market. पहला जो है वो बॉन्ड्स है। बॉन्ड्स क्या है, आपको पता है कि कंपनी बॉन्ड्स निकालती है, बॉन्ड्स के बदले में लोगों से पैसा लेती है और उसके बाद कि वो दो साल या तीन साल का बॉन्ड्स निकालती है, बाद में वो या तो इंटरेस्ट पे जो पैसा लेती है उस इंटरेस्ट देती है और बाद में या तो पूरा पैसा लौटाती है बॉन्ड्स का, या फिर बॉन्ड्स को शेयर में भी कन्वर्ट करती है। दूसरा आता है डेरिवेटिव्स। डेरिवेटिव्स के अंदर बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे कि हम अगर मान लीजिए ये फ्यूचर ऑप्शन का भी अगर हम कॉल वगैरह लेते हैं, और भी जो दूसरी चीज़ें हम इसके अंदर लेते हैं, जैसे कि ये करेंसी का जो एक्सचेंज होता है, करेंसी में भी लोग डील करते हैं, तो ये सारी चीज़ें डेरिवेटिव्स के अंदर आती हैं। उसके बाद शेयर, आपको पता है कि शेयर की ट्रेडिंग होती है, जो कंपनी का जो इक्विटी होता है उसकी भी ट्रेडिंग करते हैं। और चौथा है म्यूचुअल फंड, यानी कि बहुत सारे जो बैंक्स हैं या इंस्टीट्यूशंस हैं जिन्होंने म्यूचुअल फंड जो है निकाला हुआ है, तो म्यूचुअल फंड की भी खरीद बिक्री Stock Market में होती है। अब आते हैं Share Market. Share Market क्या होता है? तो Share Market में हम सिर्फ और सिर्फ एक चीज ही खरीदते हैं और वो होता है इक्विटी। इसके अंदर ना तो कोई बॉन्ड्स खरीदा जाता है, ना तो कोई डेरिवेटिव्स होता है और ना तो म्यूचुअल फंड्स होता है। हाँ, सिर्फ Share Market में हम शेयर की ही खरीद बिक्री करते हैं या Share Market से ही शेयर जो है वो इशू होता है। ये मेन डिफरेंस है। एक छोटा छोटा सा थिक लाइन है, थिन लाइन है, जो जिसे समझना बहुत जरूरी है। अब आगे बात करते हैं स्टॉक एक्सचेंज क्या होता है। तो स्टॉक एक्सचेंज Share Market का ही एक पार्ट होता है जो जिसे बनाया गया है कि आप शेयर को खरीद सकें या बेच सकें स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू। हमारे पास मेनली इंडिया में, भारत में दो तरीके के ही दो स्टॉक एक्सचेंज हैं। एक है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जिसको हम लोग शॉर्ट में एनएसई बोलते हैं, दूसरा है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जिसको हम लोग bse बोलते हैं। और इन दोनों स्टॉक एक्सचेंज पे शेयर की खरीद बिक्री होती है। जनरली हम लोग या तो एनएसई से शेयर खरीदते हैं या हम लोग bse से शेयर खरीदते हैं। जो भी आपका डीमेट अकाउंट होता है उसके थ्रू हम दोनों में से किसी भी एक्सचेंज से शेयर खरीद सकते हैं, शेयर की ट्रेडिंग कर सकते हैं। जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है वो दिल्ली में है, जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है वो मुंबई में है।
नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में किसी भी एक्सचेंज में एक मतलब जो आ, जो शेयर्स हैं या जो आज इनका जो इंडेक्स है वो ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है, तो जो इसको पता करने के लिए जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का जो इंडेक्स होता है उसको हम निफ्टी बोलते हैं और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का जो इंडेक्स होता है उसको हम सेंसेक्स बोलते हैं। जैसे हम लोग बोलते हैं कि निफ्टी इतना पॉइंट डाउन हो गया, निफ्टी इतना पॉइंट अप हो गया, तो हम नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की बात करते हैं। और जब हम बोलते हैं कि सेंसेक्स इतना पॉइंट चला गया, इतना पॉइंट ऊपर है, इतना पॉइंट नीचे है, तो जब हम सेंसेक्स टर्म टर्मिनोलॉजी यूज करते हैं तब हम बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की बात करते हैं। उसके बाद बात करते हैं सेबी का। सेबी क्या है? तो सेबी एक इंस्टीट्यूशन है जो गवर्नमेंट ने बनाया है, जिसका फुल फॉर्म होता है security exchange board of India. और सेबी को बनाया गया है ताकि मार्केट में जो भी एक्टिविटी हो रही है उसके ऊपर अपना नजर रखे, ट्रेडिंग को या ऑपरेशंस को जो भी Share Market में हो रहे हैं उसको रेगुलेट करे और इन्वेस्टर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करे। ये देखे कि इन्वेस्टर के साथ कोई ज्यादती तो नहीं हो रही है या कंपनी किसी तरह का कोई गलत काम तो नहीं कर रही है स्टॉक एक्सचेंज में। तो इन सब चीज़ों को देखना और एक्शन लेना ये सेबी का काम है। तो सेबी के अंडर में ही स्टॉक एक्सचेंज आते हैं, चाहे वो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हो या वो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हो। उसके बाद हम बात करते हैं कि कितने तरीके के Share Market होते हैं। तो मेनली दो तरह के Share Market होते हैं। एक जो Share Market होता है उसको हम प्राइमरी मार्केट बोलते हैं, दूसरा जो Share Market होता है उसको हम सेकेंडरी मार्केट बोलते हैं। प्राइमरी मार्केट में क्या होता है? प्राइमरी मार्केट में कोई भी नई कंपनी जब कोई अपना इशू लेकर आईपीओ का इशू करना चाहती है, यानी कि पब्लिक से पैसे रेज करना चाहती है, फंड रेज करना चाहती है, तो प्राइमरी मार्केट के थ्रू ही वो कंपनी रजिस्टर होती है और वो अपना जो शेयर है उसका आईपीओ इशू करते हैं और फंड को रेज करते हैं पब्लिक से, जिसको आईपीओ का मतलब होता है इनिशियल पब्लिक ऑफर। और सेकेंडरी मार्केट में क्या होता है, एक बार जो आईपीओ इशू हो गया, लोगों ने आईपीओ को सब्सक्राइब किया, तो बाद में वो आईपीओ की जब लिस्टिंग होती है और लिस्टिंग के बाद जब हम कोई शेयर खरीदते हैं या बेचते हैं तो वो सेकेंडरी मार्केट से ही हम खरीदते या बेचते हैं। तो सेकेंडरी मार्केट में लिस्टिंग हुए इक्विटी का खरीद या बिक्री किया जाता है। और प्राइमरी मार्केट में पहली बार जब कोई कंपनी का आईपीओ हम खरीदते हैं तो वो प्राइमरी मार्केट में खरीदते हैं। और Share Market में अगर हम ट्रेड करना चाहते हैं तो कैसे ट्रेड करें, क्या हमें करना चाहिए? तो Share Market में ट्रेडिंग करने के लिए हमें सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत होती है। एक जो है वो हमारे पास एक सेविंग बैंक अकाउंट होना चाहिए, जिससे कि हम पैसा जो है वो एलोकेट कर सकें, जिस पैसे के यूज़ करके हम शेयर को खरीद सकें, इक्विटी को खरीद सकें या आईपीओ हम लगा सकें, या फिर जो भी शेयर हमने बेचा उसका पैसा वापस मेरे अकाउंट में आ जाए। तो इसके लिए हमारे पास एक सेविंग अकाउंट का होना बहुत ज़रूरी है। दूसरा जो है वो है डीमेट अकाउंट, यानी हमारे पास एक डीमेट अकाउंट होना चाहिए। हम डीमेट अकाउंट भी खुल खुलना चाहिए हमारे लिए, तभी हम ट्रेडिंग कर पाएंगे। और डीमेट अकाउंट हम किसी भी बैंक में भी खोल सकते हैं, बहुत सारे बैंक जो है वो प्रोवाइड करती है, जैसे एसबीआई का एसबीआई डीमेट है, जिसको एसबीआई कैपिटल जो है वो ऑपरेट करती है एसबीआई स्मार्ट के नाम से। आईसीआईसीआई का आईसीआईसीआई डायरेक्ट है, एक्सिस बैंक का भी है, यस बैंक का भी है, प्राइवेट बैंकों में एचडीएफसी भी है, और उसके अलावा काफ़ी डिस्काउंटेड ब्रोकर भी हैं जिनको कि हम जीरोधा या अपस्टॉक्स या एंजल ब्रोकिंग ऐसे भी ब्रोकर्स हैं जो हमें डीमेट अकाउंट का फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं। और ये जो डीमेट अकाउंट होता है ये स्टॉक एक्सचेंज से लिंक्ड होता है और इस डीमेट अकाउंट के थ्रू हम इक्विटी खरीदते हैं, चाहे वो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज से या बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज से। तो ये एक छोटा सा मेरा जो है वो एक इंट्रोडक्टरी वीडियो है ये, इसको मैंने स्टार्ट किया है बिल्कुल Share Market के बारे में बेसिक चीज़ें हैं, आप सब लोगों को पता होगा, मगर जो नए लोग हैं, हो सकता है जो पहली बार Share Market में आए हैं उनको इसमें कुछ नई चीज़ें देखने को मिले। धीरे-धीरे मैं इसको एडवांस लेवल पे करता जाऊंगा और मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को बेसिक से लेके एडवांस तक पूरी जानकारी मैं देता रहूं। मेरा जो ईमेल आईडी है वो है S T K dot learning at Gmail dot com. Telegram पे भी, भी मैंने अपना नया चैनल ओपन किया है, उसका लिंक भी आप देखिए, S T K hyphen learning के थ्रू आप जा सकते हैं और वहाँ भी आपको ये वीडियो मिल सकता है। और डिस्क्रिप्शन में भी मैंने दिया हुआ है अपना ईमेल आईडी और ये टेलीग्राम का लिंक, उसको यूज़ करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो इसी के साथ मैं आप सबसे इजाज़त लूँगा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।